Hi guys, welcome. This is your Sameer Kohli sir with another lecture of the topic called Lines and Angles की एक्स्ट्रा प्रैक्टिस। ये जो बुक है ये R S Agarwal है। मैंने आप लोगों को इसके कुछ 12-13 क्वेश्चंस करने के लिए दिए थे। थर्टीन क्वेश्चन कुछ बच्चों को दिख नहीं रहा होगा, वो नीचे की तरफ है। तो जो शुरू के 12 क्वेश्चंस जिन्होंने ट्राई करे हैं वो, अ, तैयार हो जाओ, अपने रजिस्टर्स खोल लो। एक बात याद रख लेना, ज्योमेट्री, ज्योमेट्री में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं रीजंस। अगर आपके रीजंस स्ट्रांग हैं तो आप परफेक्ट हो। ट्रायंगल में ये फर्स्ट एंगल, ये सेकंड एंगल और ये third angle, angle 1 2 3, angle 1 plus angle 2 plus angle 3 is equals to 180 degree. इसको लिखने की परफेक्ट स्टेटमेंट ये है, sum of interior angles of a triangle. क्या बोल रहे हैं वो, ध्यान से क्लास देखते हैं। Sum of interior angles of a triangle is equal to 180 degree. Sum of interior angles of a triangle is equals to 180 degree. इसी की थोड़ी सी छोटी स्टेटमेंट यह है, angle sum property of triangle. Angle sum property of triangle का मतलब ये होता है कि ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। इसी को और छोटा करके, जो मैं करूंगा बट तुम मत करना, उसको बोलेंगे angle sum property of triangle. इसको और छोटा कर देते हैं कुछ बच्चे आलस के मारे और लिख देते हैं ASP of triangle, ASP angle sum property. अब क्या होता है एग्जाम में, अगर आप ये लिखकर आओगे बच्चे, आप स्कूल में जाकर आपने स्कूल में लिखा है और आपको मार्क्स नहीं मिला, यहां पर 12 क्वेश्चंस हैं, 12 के 12 क्वेश्चन में सेम प्रॉपर्टी लगनी है, तो मैं एएसपी लिख सकता हूं, मगर वहां पर एग्जाम में सिर्फ एक क्वेश्चन आना है इसके ऊपर बेस्ड, सिर्फ एक। उसमें मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज अगर आप 100 नंबर चाहते हो तो ये लिखकर आना, 100 नंबर चाहते हो। कुछ टीचर्स इस पे भी मार्क्स दे देंगी, बट मैं इसको डाउन बोलूंगा, इन दोनों पॉइंट्स को डाउन बोलूंगा, ये दोनों पॉइंट सही नहीं है। माता रानी का नाम लो। क्वेश्चन नंबर 1, मुझे नहीं लगता क्वेश्चन नंबर 1 किसी का डाउट होगा। In triangle ABC angle B is equal to 76, angle C is equal to 78, find angle A. चलो ये क्वेश्चन तो हो जाएगा, बट इस क्वेश्चन में आप लोगों को सिखाने के लिए क्या है, आप लोगों को गिवन और टू प्रूव, इसमें टू प्रूव नहीं है, टू फाइंड है। गिवन में लिखोगे ट्रायंगल एबीसी इन विच, अगर साथ हो तो angle B is equal to 76 degree, angle C is equal to 48 degree, to find में आ जाएगा एंगल ए, क्या एंगल ए निकालो। तो we know that we Know that in triangle angle A plus angle B plus angle C is equals to 180 degree. Angle sum property of triangle. बेटा मैं लिख रहा हूं, मैं एक्सक्यूज नहीं दे रहा, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जरा इसको प्रॉपरली लिखना। नाउ एंगल ए दे, एंगल ए नहीं दिया हुआ, angle B is 76, angle C is 48 is equal to 180 degree. अगर अपने आंसर को बहुत बढ़िया बनाना चाहते हो, because angle B is equals to 76 degree, angle C is equals to 48 degree, ये दोनों चीजें गिवन है। अब angle A is equals to 180 minus 76 minus 48, आप एंगल ए निकाल लोगे। दिस इज योर आंसर आराम से, इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी। ये था क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 जिन बच्चों ने कर लिया है उन बच्चों को मैं बता दूं कि क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा हो गया। जब भी जरा सी भी सक्सेस मिले लाइफ में, एंजॉय किया करो, एंजॉय जरूर करो, प्राउड मत करो, घमंड मत हो, उस चीज पे घमंड नहीं आना चाहिए, खुशी जरूर होनी चाहिए। The angles of a triangle are in the ratio 2 ratio 3 ratio 4. So let one angle be 2, second angle be 3, third angle be 4. 4 नहीं भैया, 2k, 3k, 4k। रेशो को जब रियलिटी में कन्वर्ट करते हैं तो एक कांस्टेंट आ जाता है। आप चाहो तो 2x, 3x, 4x भी लिख सकते थे, मैंने k की टर्म्स में कर दिया। ये क्वेश्चन इजी क्वेश्चन है। The angles of a triangle are in the ratio 2 ratio 3 ratio 4. Now we know that. Now we know that sum of interior angles of triangle is 180 degree. This implies, अगर आप लोग साथ हो तो 2k plus 3k plus 4k is equals to 180 degree. अब यहां पर रीजन लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि मैंने रीजन यहां पे लिख दिया है, बट रीजन लिखना जरूर है। अगर ऊपर नहीं लिखते तो नीचे लिख देना। सॉल्व करो, माता रानी का नाम लो, 4 और 3 7 और 2, 9k is equals to 180, k की value is equals to 180 upon 9, k की वैल्यू आ गई 20 डिग्री, जो कि सही भी आई है। कई बार क्या होता था, मैं यहां तक निकाल के छोड़ देता था, मैं बस यहीं तक करता था और मुझे लगता था आंसर आ गया, बट मार्क्स नहीं आते थे। उन्होंने बोला find the angles, find the angles बोला है, this implies, this implies, this implies 2 into k की वैल्यू 20, थ्री इंटू के की वैल्यू ट्वेंटी, फोर इंटू के की वैल्यू ट्वेंटी, एक एंगल हो गया एटी डिग्री, एक एंगल हो गया सिक्सटी डिग्री, एक एंगल हो गया forty degree. Therefore the angles are, अगर लाइन लिख लोगे तो बहुत बहुत बढ़िया हो जाएगा। Therefore the angles are twenty degree, oh sorry forty degree, sixty degree and eighty degree respectively. मेरे दो क्वेश्चन हो गए, ये दोनों क्वेश्चन इजी कैटेगरी के थे, इजी डीजी, कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी। Question number three, question number three को बहुत ध्यान और प्यार से पढ़ो, बहुत ध्यान और बहुत प्यार से पढ़ो। क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छा क्वेश्चन है, मैं इसको गुड क्वेश्चन की कैटेगरी में डालूँगा। अगर आपने क्वेश्चन नंबर थ्री करा है तो आप एक अच्छे स्टूडेंट हो, आपका मैथ्स अच्छा है। उसमें दिया हुआ है in triangle A B C three times angle A is equal to four times angle B is equal to six times angle C, find angle A B and C, find angle A B and C. तो सबसे पहले मैं लिखूँगा गिवन, गिवन में लिखूँगा ये चीज, थोड़ा नीचे कर देना, and triangle A B C in which, ये जो ऊपर मैंने लिखा हुआ वो नीचे, टू प्रूव नहीं करना, टू फाइंड करना है, टू फाइंड करना angle A, angle B and angle C. Now we have three times angle A, थोड़ा ध्यान से लिखते हैं माता रानी का नाम लेके, three times angle A is equal to four times angle B is equal to six time angle C. तीन बार इक्वालिटी, मैथ्स में हमें दो बार इक्वालिटी आती है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। यहां पर तीन बार इक्वालिटी आ रही है। जब तीन लोग एक दूसरे के बराबर हो तो जहां तीन सही वहां चार सही, इन चारों को बराबर ले लो के के। जब तीनों एक दूसरे के बराबर हैं तो इस केस में अब ये भी के के बराबर हो जाएगा, अगर सात हो तो ये भी के के बराबर हो जाएगा और ये भी के के बराबर हो जाएगा। पॉइंट क्या है, तीनों को एक कॉमन पॉइंट पे लाओ। तीनों को एक कॉमन पॉइंट पे लाने का मतलब है three times angle A is equals to K, तो एंगल ए बराबर हो जाएगा के अपॉन थ्री। वैसे ही फोर टाइम्स एंगल बी बराबर आ जाएगा के, तो एंगल बी बराबर हो जाएगा के अपॉन फोर। वैसे ही सिक्स टाइम्स एंगल सी बराबर आ जाएगा के, तो एंगल सी बराबर आ जाएगा के अपॉन सिक्स। हमने तीनों को, जो मैं बोल रहा हूं उसको सुनो, हमने ए को, बी को और सी को के की टर्म्स में कर लिया, सेम टर्म्स में कर लिया। ऐसे में आप चाहते तो ए की टर्म्स में भी ला सकते थे, बी की टर्म्स में भी ला सकते थे, सी की टर्म्स में भी ला सकते थे। ये जो मैंने बोला ये हर बच्चे को समझ नहीं आया होगा, और जिसको समझ आया है वो वैसे कर सकता है। नहीं तो जब भी तीन चीजें दे रखी हो, तीनों को किसी चौथे के बराबर रख दो। अब एंगल ए बराबर हो गया के बाय थ्री, एंगल बी बराबर हो गया के बाय फोर, एंगल सी बराबर हो गया के by six. Now we know Angle A plus angle B plus angle C is equals to 180 degree. आप ये लिखा हो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे जब तक आप साइड में ये नहीं लिखोगे angle sum property of triangle. But बेटा प्रॉपरली लिखना, sum of interior angles of a triangle is equals to 180 degree. आलस नुकसान देता है स्टूडेंट को। ए की जगह लिखूंगा के बाय थ्री, बी की जगह लिखूंगा के बाय फोर, सी की जगह लिखूंगा के by six is equals to 180 degree. आराम से एलसीएम लो, मेरा टाइम आप आराम से मुझे पॉज कर सकते हो, आपके पास सारी शक्तियां हैं, आपके पास सब कुछ है। ऑनलाइन क्लास में, वीडियो में ये फायदा होता है। इस केस में 2 3 और 3 4 और 6 का एलसीएम आ जाएगा 12, 3 के टेबल में 4 जा तो ऊपर आ जाएगा 4 के, 4 के टेबल में 3 जा 3 के और 6 के टेबल में 2 जा 2 के इज इक्वल्स टू 180। मेरे बच्चे 4 और 3 7 और 2 9 के अपॉन 12 इज इक्वल्स टू 180। थोड़ा ध्यान देना, 3 3 जा 3 4 जा, थोड़ा सा और ध्यान, ज्यादा ध्यान नहीं चाहिए, थोड़ा सा चाहिए। क्लास बोलेगी कहना क्या चाह रहे हो, ये 3 1 जा, 3 के टेबल में 60 जा, डायरेक्ट काटो, डायरेक्ट काटो। अब यहां एक 4 डिवाइड हो रहा है, के की वैल्यू आ जाएगी 60, जो इधर 4 डिवाइड हो रहा हो तो उधर जाके मल्टीप्लाई, के की वैल्यू आ गई 240। हमारी के की वैल्यू आई है, घबराना नहीं, के कोई एंगल नहीं है, एंगल ए बी और सी कुछ और है। एंगल ए बराबर था के बाय थ्री, के बाय थ्री मतलब 240 बाय थ्री, तो एंगल ए बराबर आ जाएगा 80 डिग्री। थोड़ी खिचड़ी बनाई है। एंगल बी बराबर आ जाएगा 240 upon 4 is equals to 60 degree. Angle C बराबर हो जाएगा 240 अपॉन 6 इज इक्वल्स टू 40 डिग्री। आप खुद देख सकते हो ये तीनों एंगल्स 80, 60 और 40, the angles of a triangle are 80, 60 and 40। अगर आप ये क्वेश्चन कर पाए हो तो आप सही हो, आप बिल्कुल सही हो, बढ़िया हो, बहुत बेहतरीन हो, बहुत ज्यादा बेहतरीन हो, आपसे बढ़िया कोई नहीं है। अगला क्वेश्चन नंबर, माता रानी का नाम लो, क्वेश्चन नंबर 4, 1 2 3 4 गणपति की जय जयकार। क्वेश्चन नंबर 4 बहुत प्यारा है मेरे यार, आराम से क्वेश्चन नंबर 4 को पहले पढ़ो। क्वेश्चन नंबर 4, अब आपका लेवल धीरे धीरे बढ़ेगा, धीरे धीरे, ज्यादा तेज भी नहीं, धीरे धीरे। क्वेश्चन नंबर 4 बोल रहा है ए प्लस बी दे रखा है, बी प्लस सी दे रखा है और ए बी और सी निकालने हैं। और तेरी, इसे इक्वेशंस बोलते हैं। हमारे को इसमें गिवन लिखना आ गया, हमारी जीत हो जाएगी। Given triangle A B C in which angle A plus angle B दिया हुआ है हमें 125 degree, angle A plus angle C, angle A plus angle C दिया हुआ है 113 डिग्री। हमें निकालना है टू फाइंड, टू फाइंड करना है। एंगल ए निकालो, एंगल बी निकालो, एंगल सी निकालो। बहुत सारे तरीके हैं इसको करने के, बहुत सारे तरीके हैं। रिलैक्स हो जाओ, मुझे पॉज करो, गिवन टू प्रूव लिखो।
एक बार खुद से ट्राई करो, नहीं होता तो कोई बात नहीं। बच्चा कह रहा है मुझे नहीं आता, मैं नहीं आता ना तो कम से कम ये लिख दो angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. Sum of interior angles of a triangle is 180 degree. जय माता दी। बस इतना छोड़कर आ जाओ, बिल्कुल छोड़कर आ जाओ, इसके आगे हम कुछ नहीं कर सकते। बच्चे ने कहा क्यों नहीं कर सकते, हमें A plus B 125 दिया हुआ है, तो यहां पर जो A plus B है, यहां पर जो A plus B है, इसकी जगह हम लिख देंगे 125 degree plus angle C is equal to 180 degree. Reason, because angle A plus angle B is equal to 125 degree, ये चीज गिवन है। बेटे आपकी ज्योमेट्री की जान जो है वो ये है, ये, ये, ये जो रीजन होते हैं, आप आंसर निकाल पाओ ना निकाल पाओ वो बाद की बात है, आप रीजन दे पा रहे हो ये मेन बात है। The greater the reason the better the person. अब एंगल सी बराबर हो जाएगा 180 माइनस 125, एंगल सी बराबर हो जाएगा मेरे बच्चे 55 degree, if I am not wrong, अगर मैं सही हूं तो 55 डिग्री। सर अब क्या करोगे? मैंने कहा सब करेंगे। अब मेरे पास है angle A plus angle C is equal to 113 degree, ये भी चीज गिवन है। We have angle A plus angle C, angle C बराबर 55 is equals to 113 degree. इसका भी रीजन लिखो, because angle C is equals to 55 degree, found above, found above, proved above, जो लिखना है वो लिखो। एंगल ए बराबर हो जाएगा 113 माइनस ये 55 इधर प्लस हो रहा है उधर जाके माइनस, मेरा प्लस माइनस थोड़ा सा वीक है तो गलती ना कर बैठूं। 13 में से 5 गए, बचेगा 8, 10 में से 5 गया 58 डिग्री। एंगल ए भी आ गया। अब चाहो तो जहां मर्जी वैल्यू डाल दो। Angle A plus B plus C दो एंगल्स दे रखे हैं, तीसरा एंगल आराम से निकल जाएगा। मेरी क्लास क्या बोलेगी? मेरी क्लास बोलेगी सर अब आपने कहां वैल्यू डालनी है? मैंने शायद कोई, मैंने शायद फिफ्थ क्वेश्चन कर दिया, ये मेरी थोड़ी सी ना गड़बड़ी रहती है मेरे साथ ना, कुछ ना कोई गड़बड़ी रहती है। चलो अच्छा है, फोर्थ तुम कर लेना, फोर्थ तुम कर लेना, एकदम ऐसा ही है। अब एंगल ए आ गया, अब बच्चा बोलेगा angle A plus angle B is equal to 125 degree है, गिवन है, जो चीज गिवन है दो बार सेम रीजन आ रहा है तो लिख देंगे do angle A की जगह 58 degree plus angle B is equal to 125, angle B is equal to 125 minus 58। ये बात याद रख लेना और कुछ नहीं है।
और कुछ भी नहीं है, इट्स वेरी सिंपल, इसमें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं। चार और पांच एक जैसे थे, चार और पांच बिल्कुल एक जैसे थे। मैं आपको पांच कराया है, आप चार एक बार खुद से कर लेना। मैंने पांच कराया, आप चार एक बार खुद से कर लेना। क्वेश्चन नंबर, अ, छह, क्वेश्चन नंबर छह को अगर मैं देख रहा हूं मामा श्री, क्वेश्चन नंबर छह, बेटा पता नहीं चलता कब हम लाइफ में किसी की लाइफ में शकुनी बन जाते हैं। कभी भी किसी के लिए कुछ अच्छा करो या ना करो, कभी किसी का बुरा मत करो। तुम्हारी जेलेसी होना स्वाभाविक है, बट तुम्हारी जेलेसी से तुम किसी का कुछ बिगाड़ नहीं सकते, बल्कि अपने आप को जलाते हो। ये आई डोंट नो, मेरे मन में एक ख्याल आया और मैंने बोल दिया। इसका तुम लोग से कोई लेना देना नहीं है, ये उन लोग से लेना देना है जो बिना बात के दूसरों को देख के कलपते हैं। कलपने की कोई जरूरत नहीं, चिल करो। इन ट्रायंगल पी क्यू आर, सबसे पहले मैं गिवन लिखूंगा, triangle P Q R in which क्या दिया हुआ है, angle P minus angle Q is equal to 42 degree दे रखा है, angle Q minus angle R is equal to 21 degree दे रखा है। टू फाइंड क्या करना है मेरे बच्चों, हमें निकालना है angle P, angle Q and angle R, angle P, angle Q and angle R. ये बड़ी तगड़ी चीज है, इसको ध्यान से देखना। इसमें हल्का सा हिंट ये मिलता है कि सर दो इक्वेशंस दे रखे हैं, उसमें भी क्यू आ रहा है, इसमें भी क्यू आ रहा है, तो क्यू एक कॉमन लिंक है, क्यू एक कॉमन लिंक है। आप चाहो तो मुझे एक मिनट के लिए पॉज कर लो, एक मिनट पॉज करो, थोड़ा बहुत खिचड़ी बनाओ, थोड़ा घिचड़ पिचड़ कुछ करो, do something, and once you do something then find the angles P Q R. तो क्लास बोलेगी क्या, मैंने कहा बताता हूं। एंगल पी, सॉल्यूशन में आते हैं, सॉल्यूशन में angle P minus angle Q is equals to 42 degree, ये चीज गिवन है। This implies angle P is equal to 42 degree plus angle Q. इस चीज को क्या बोलते हैं, ये जब मैं नाइन्थ में था मुझे समझ नहीं आता था। I have expressed, I have expressed angle P in terms of angle Q. Angle P को एंगल क्यू की टर्म्स में मैंने एक्सप्रेस कर दिया है, ये एक चीज है। अब क्या, पी को क्यू की टर्म्स में अगर एक्सप्रेस करा है, now also we have angle Q minus angle R is equal to 21 degree, ये भी चीज गिवन है। सेम रीजन जब लगता है तो लिख देते हैं डू। इस बार थोड़ा स्मार्टली प्ले करना, स्टार मार रहा हूं। एंगल आर माइनस हो रहा था इधर, उधर जाके प्लस हो गया, बराबर हो गया angle Q plus twenty, angle Q minus twenty one, ये प्लस ट्वेंटी वन उधर जाके माइनस ट्वेंटी वन हो गया। मैंने क्या करा, expressed angle R in terms of angle Q. अच्छी बात क्या हुई, Q कॉमन था, P को भी Q की टर्म्स में ले आए, R को भी Q की टर्म्स में ले आए। कहना क्या चाह रहे हो? मैंने कहा now in triangle PQR angle P plus angle Q plus angle R is equals to 180 degree, angle sum property of triangle. अब क्या सर P की जगह आप लिख दो 42 प्लस एंगल Q, Q की जगह क्या लिखें, Q की जगह Q ही आएगा, R की जगह क्या लिखें, angle Q minus 21 is equals to 180। सारे के सारे Q के टर्म्स में आ गए। आसान नहीं है, आसान नहीं है। जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं उनके लिए आसान नहीं है। मुझे रिवाइंड करो, दोबारा से देखो मैंने क्या किया। होगा क्या, Q plus Q plus Q, तीन बार angle Q is equal to 42 plus में है, 21 माइनस में है, 42 माइनस 21 is plus 21 is equals to 180। ये माइनस 21 है। अब क्लास बोलेगी इस इक्वेशन को मैं ऊपर लेके जा रहा हूं बच्चे, ये वाली इक्वेशन को मैं ऊपर लेके जा रहा हूं, 3 times angle Q is equals to 180, ये प्लस 21 उधर जाके minus 21, 3 times angle Q is equals to 159 if I am not wrong. Angle Q is equals to 159 upon 3, that is 53 degree. Sir angle Q आ गया 53 डिग्री। मुझे आराम से पॉज कर लो, कोई भी जल्दी नहीं है, मुझे आराम से पॉज कर लो। हमारे पास एंगल Q आ गया। जैसे ही हमारे पास एंगल Q आया, अभी गेम चेंज होगी। एंगल Q आया है तो अब बच्चा बोलेगा क्या, थोड़ी सी जगह चाहिए। एंगल P जो था, एंगल P जो था वो बराबर था 42 प्लस एंगल Q, तो एंगल P जो हो जाएगा 42 प्लस Q यहां से आया है, किसी को दिक्कत हो तो एंगल P बराबर है 42 प्लस Q, तो 42 प्लस 53 angle P is equals to 95 degree. वैसे ही एंगल Q निकालने के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। ये equation angle R, angle R जो था, एंगल R जो है वो बराबर है एंगल Q माइनस 21, तो 53 माइनस 21, तीन में से दो एक गया दो, पांच में से दो गए तीन, 32 डिग्री। हमारा एंगल R भी आ गया, हमारा एंगल P भी आ गया, हमारा एंगल Q भी आ गया और आपका लेवल भी बढ़ गया। ये क्वेश्चन करके आपका लेवल बढ़ेगा, डेफिनेटली बढ़ेगा। दुनिया में आपको कोई नहीं रोक सकता अगर आप हिम्मत करना चाहते हो। This is question number 6। आराम से क्वेश्चन नंबर 7।
मुझे प्लस, मुझे प्लस मत करो, मुझे क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन देखो मेरे बच्चे, आराम से क्वेश्चन नंबर सेवन को देखो, सिर्फ क्वेश्चन नंबर सेवन पे आपकी नजर होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेवन जो ना समझ आए उसको एक्स ले लो, एक और ना समझ आए तो उसको वाई ले लो, और ना समझ आए तो जेड भी ले सकते हो। वो कह रहा है कि in a triangle the sum of two angles of a triangle is 116 degree, the sum of two angles of a triangle is 116 degree. तो सबसे पहले लिखूँगा let one angle in degrees be x, second angle in degrees be y. सबसे पहले ये तो गिवन क्या लिखा हुआ है, the sum of two angles is 116 degree, x plus y is equal to 116 degree and their difference, difference का मतलब होता है कि x minus y is equal to 24 degree. अगर आप चाहो तो मेरी स्टेटमेंट में कमी निकाल सकते हो, let larger angle be x, larger कर दिया क्योंकि डिफरेंस में मैंने x माइनस वाई किया है। डिफरेंस जब निकालते हैं तो बड़ा माइनस छोटा करते हैं। अब क्या वो बोल रहा है, find the measure of each angle of triangle, her angle निकालो। मैं कहूँगा अभी भी मुझे पॉज कर दो, तो बच्चा कहेगा कर दिया सर, x प्लस वाई 116 डिग्री दे रखा है, x माइनस वाई 24 डिग्री दे रखा है, इसे माना इक्वेशन वन, इसे माना इक्वेशन टू। सर y से y कट रहा है, y से y कैंसिल हो रहा है, y से y कैंसिल हो रहा है। अगर आप ऐड कर दो दोनों इक्वेशन को, ऐड वन एंड टू कर दो, ये टेंथ का थोड़ा सा मेथड है। जब दोनों को ऐड करूँगा तो x प्लस एक्स हो जाएगा टू एक्स, y से y कैंसिल हो जाएगा, छह और चार दस का जीरो एक हासिल, यहां पे फोर आ जाएगा वन फोर्टी। तो x की वैल्यू हो जाएगी वन फोर्टी अपॉन टू, x की वैल्यू हो जाएगी सत्तर डिग्री। एक एंगल तो आ गया हमारा सत्तर डिग्री। दूसरा, we have x plus y is equals to एक सौ सोलह, तो x की जगह डालो सत्तर plus y is equals to एक सौ सोलह, तो y is equals to एक सौ सोलह माइनस सत्तर, y is equals to छह, ग्यारह में से गया फोर्टी सिक्स। सेकेंड एंगल आ गया forty six degree. What about the third angle, what about the third angle? तो यहां पर अगर कभी लगे कि कोई रह गया, let third angle be z। तो नाउ अगर क्लास सात है, यहां पर now X plus Y plus Z is equals to 180 degree, angle sum property of triangle. वो बच्चा जो तेज होगा, जो बहुत तेज होगा, वो सीधा बोल देगा x प्लस वाई की डायरेक्ट वैल्यू डाल दो 116, x प्लस वाई डाल दो 116 plus z is equals to 180 degree. मैं इंटरेस्टेड इसमें नहीं हूँ कि आपने क्या वैल्यू डाली, मैं इंटरेस्टेड इसमें हूँ कि आप रीजन क्या लिख रहे हो। Because x plus y is equal to 116, ये चीज गिवन है, तो z की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 180 माइनस 116। ये माइनस मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ। This is your question number 7। Question number 7 करने के बाद अब हम आएँगे क्वेश्चन नंबर 8 पे। माता रानी का नाम लो और question number 8, before it's it gets too late, it's better to be on top of the things. Question number 8। अब 8 9 10 11 12 13 तगड़े वाले हैं, अच्छे वाले क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 क्या आ रहा है हमारे यहाँ, थोड़ी रिफ्लेक्शन पड़ती है लाइट की। क्वेश्चन नंबर 8 बोलता है two angles of a triangle are equal, two angles of a triangle are equal. ओ तेरी, let one angle be Bablu degree, तो सेकंड एंगल बी ये भी ध्यान देना बबलू ही होगा, क्योंकि ये दे रखा है two angles of a triangle are equal and third angle is greater than each of them by 18 degree. Third angle is greater than, therefore third angle is greater than each of them by 18 degree. तुम दोनों से मैं 18 बढ़ाऊं तो मैं बबलू जी से 18 बढ़ाऊं, दो एंगल इक्वल हैं, ये भी बबलू ये भी बबलू, तीसरा एंगल दोनों से 18 बढ़ा है, दोनों से 18 बढ़ा, ये बात हो गई। क्लास जानती है, बस बबलू नहीं लिखना, थोड़ा सा चेंज करना है, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं। बबलू की जगह एक एंगल को ले लेंगे एक्स, सेकेंड एंगल भी एक्स, थर्ड एंगल हो जाएगा एक्स प्लस 18, 18 डिग्री ज्यादा है। So therefore sum of interior angles is 180 degree. ये चीज हमें गिवन होती है या वी नो दैट। तो पहला angle x plus x plus x plus 18 is equals to 180, x plus x 3x plus 18 is equals to 180, 3x is equals to 180 minus 18, 3x is equals to 162। अगर साथ हो तो x की वैल्यू आ जाएगी 162 अपॉन 3, 3 फाइव ज़ा 15, 3 54 ज़ा। फाइंड द एंगल्स। देयरफॉर एक एंगल 54 डिग्री, Second angle 54 degree, third angle 54 plus 18, 8 और 4 12 का 2, 5 और 7 72 डिग्री। आप अगर बहुत स्ट्रांग तैयारी करना चाहते हो तो जो एंगल्स मैं ऐसे निकाल के दे रहा हूं वो आप नीचे लाइन लिख देना, therefore the angles are 54, 54 and 118, वो 72 डिग्री। ये क्वेश्चन नंबर 8 था। क्वेश्चन नंबर 8 अच्छा था, आई होप कि मैं आपको समझा पाया हूं क्वेश्चन नंबर 8। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 9 में। One of the three angles of a triangle, one is twice the smallest, another is thrice the smallest, find the angles. ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई। एक वन एंगल दे रखा है, एक अनदर एंगल दे रखा है। भाई मेरे को वर्ड प्रॉब्लम्स में दिक्कत होती है। एक वन एंगल दे रखा है, वन एंगल, एक दे रखा है अनदर एंगल, और एक दे रखा है स्मॉलेस्ट एंगल। स्मॉलेस्ट है ना, स्मॉलेस्ट एंगल। तो कैसे करें? हाँ मेरे को नहीं आ रहा। One of the three angles, one is twice the smallest, one is twice the smallest. तो सबसे पहले मेरे को एक ही चीज समझ आई, let the smallest angle be x degree. इतना कर दो, क्योंकि ये जब जो सबका रिलेशन आ रहा है वो स्मॉलेस्ट से आ रहा है। एक स्मॉलेस्ट से डबल है, एक स्मॉलेस्ट से ट्रिपल है। One of the three angles of a triangle, one is twice the smallest, one angle is twice the smallest मतलब two x. Another angle is thrice the smallest, another वाला एंगल थ्री एक्स हो जाएगा। अगर मैं समझा पाया हूं तो सबसे पहले स्मॉलेस्ट पकड़ा, अनदर पकड़ा, एक पकड़ा। Now we know that that sum of interior angles of triangle is 180 degree. This implies x plus 2x plus 3x is equals to 180 degree. Reason मैं यहां लिख सका, लिख चुका हूं 6x is equals to 180 degree. X की वैल्यू निकाल दो, 180 upon 6, x की वैल्यू आ जाएगी 30 डिग्री। उन्होंने बोला फाइंड द एंगल्स, तो वन एंगल जो था वो आ जाएगा 2 इंटू थर्टी, ये आ जाएगा सिर्फ 30, ये आ जाएगा 3 इंटू थर्टी। तो एक आ जाएगा 60 डिग्री, एक आ जाएगा 30 डिग्री और एक आ जाएगा 90 degree. Therefore the angles are 30, 60 and 90। थोड़ा सा ये लाइन लिख दोगे तो तुम्हारा फायदा होगा। लगता है कोई याद कर रहा है।
सॉरी। अगला क्वेश्चन नंबर टेंथ, वो एंगल जिसमें एक भी एंगल 90 डिग्री का होता है उसे राइट एंगल ट्रायंगल बोलते हैं, इतना मेरे बच्चों को पता है। अगला क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन क्या है, मुझे पूरी उम्मीद है कि आधे घंटे के अंदर अंदर ये लेक्चर हो जाएगा, मुझे पूरी उम्मीद है। In a right angle triangle, बात ही कर लो, one angle is equal to 90 degree because triangle is right angled triangle. इतना लिखना जरूरी है बेटा, अगर इतना लिख लोगे तो दुनिया में तुम्हें कोई नहीं रोक सकता। One of the acute angle measures 53 degree, second angle 53 degree, find the measure of each angle. ले जी दो तो निकल ही गए, तीसरा निकालना है। यहां पे लिख दो we know that, we know that sum of interior angles of triangle is 180 degree, therefore 90 degree plus 53 degree. So let third angle be x plus x is equals to 180. तो अब x बराबर हो जाएगा 180 माइनस 90 माइनस 53, 90 में से गया 40, x की वैल्यू आ जाएगी 37 degree. Third angle is 37 degree. ये बड़ा नहीं था बट इस बात को समझने की जरूरत थी, समझने की जरूरत थी। ट्रायंगल में टोटल तीन एंगल्स होते हैं, ये बात याद रख लेना। दिस वाज क्वेश्चन नंबर 10। बच्चा करेगा, कहेगा करो बस, मैं कहूंगा नहीं बेटा अभी 11-12 रहता है, अभी 11-12 रहता है, 13 आपको दिख नहीं रहा, 11-12 तो कराऊंगा, ध्यान दें। ये वो टाइम होता है जहां स्टैमिना जवाब देता है। जब थकान होना, थकान के बाद जो आप करते हो वो आपको ग्रो कराता है। क्वेश्चन नंबर 11, if one angle of a triangle is equal to sum of other two angles, show that the triangle is right angled. Language नहीं समझ आई। वन एंगल, वन एंगल मैंने बोला let the triangle be triangle ABC. वो कह रहा है if one angle, if one angle मतलब given one angle angle A is equal to sum of other two, is equals to is equals to होता है, is equals to is equals to होता है, is equals to sum of other two. Second वाला बी हो गया और थर्ड वाला सी हो गया। If one angle is equals to sum of other two, पहले बात समझ लो, if one angle is equal to sum of other two angles, prove that, show that. To prove क्या करना है, triangle ABC is right angled triangle. अगर आप सीखने के मूड में हो तो मैंने ए बी सी लिया है, आप पी क्यू आर ले लो, आप पी क्यू आर ले लो। Show that triangle is right angle triangle. मैं कहा हम तो नहीं कर सकते, वी नो, हमें तो एक बात पता है कि angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. क्यों? Angle sum property of triangle. इतना पता है, इतना करके छोड़ाना। इतने में एक तेज बच्चा जो होगा वो कहेगा सर बी प्लस सी बराबर दे रखा है ए के, ये चीज गिवन में आपने ही लिखी है, तो क्या करो आप, आप क्या करो, angle A plus B plus C की जगह भी लिख दो एंगल ए। हर बात की एक वजह होती है, क्या वजह है? Because angle B plus angle C is equals to angle A, ये चीज सर गिवन है, तो angle A plus angle A is 2 times angle A is equals to 180 degree, angle A is equals to 180 divided by 2, this implies angle A is equals to 90 degree. और जब किसी भी ट्राइंगल का एक भी एंगल 90 डिग्री आ जाता है, so therefore it is a right angled triangle, it is a right angled triangle. अगर मेरी क्लास मेरे साथ है तो इस टॉपिक को ध्यान से देखें, प्रूव दैट वाले में फंसने नहीं दूँगा तुम्हें, ncert में भी ये क्वेश्चन दे रखा है, तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। Twelfth, if each angle of a triangle is less than sum of other two, if each angle of a triangle is, is less than sum of other two, show that the triangle is acute angle triangle. ये क्वेश्चन तगड़ा है। अगर हर एंगल बाकी दोनों एंगल से छोटा है, अगर हर एंगल बाकी दोनों एंगल से छोटा है, show that it is an acute angle triangle. Try करो। क्वेश्चन नंबर 12 तो मुझे नहीं आता, क्वेश्चन नंबर 12 में मेरी हालत खराब हो रही है। जब हालत बहुत खराब हो ना, उस केस में गिवन लिखाना। वो कह रहा है if each angle of a triangle is less than the sum of other two, given में लिख दिया let triangle B triangle A B C, if each angle, angle A is less than angle B plus angle C, angle B is less than angle C plus angle A, angle C is less than angle A plus angle B. क्या क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन मुझे नहीं आता। टू प्रूव क्या करना है, show that the triangle is an acute angle triangle. Acute angle triangle मतलब angle A is less than 90 है, angle B is less than 90 है, angle C is less than 90 है। ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता, मैं आपको साफ ऑनलाइन बोल रहा हूँ, मेरे को नहीं आता ये वाला क्वेश्चन, और कोई ड्रामा नहीं कर रहा, बिल्कुल सच बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता। तो बच्चा कहेगा ओके नहीं आता तो क्या करें, अचार डालें? नहीं, मैंने कहा मुझे इतना पता है कि मेरे पास क्या है, मेरे पास सॉल्यूशन है कि we have Angle A is less than angle B plus angle C if each angle of a triangle is less than the sum of other two. बस इतना मुझे पता है, इसके आगे क्या? बच्चे ने कहा सर बी प्लस सी को अगर एंगल ए मिल जाए तो 180 हो जाएगा, but angle A right hand side पे मिला है, तो अगर angle A light right hand side पे मिला है तो angle A right hand left hand side पे भी प्लस कर दिया, adding angle A on both sides. इतने में एक तेज बच्चा बोलेगा angle A plus angle B plus angle C 180, because angle A plus angle B plus angle C is equals to 180, angle sum property of triangle. और angle A plus angle A is 2 times angle A. जय माता दी। यही के लिए ट्यूशन लगती है, इसी के लिए ट्यूशन लगती है, इसी के लिए कोचिंग लगती है। बस हल्की सी सोच बढ़ाने के लिए थोड़ी सी कोचिंग करनी पड़ती है। तो angle A is less than, ये 2 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, 180 upon 2, angle A is less than 90। सिर्फ एंगल ए आया 90 से लेस। सेम तरीके से, सेम तरीके से आप क्या करोगे, आप लिखोगे सेकंड इक्वेशन। सेकंड इक्वेशन क्या होगी मेरे बच्चे, ध्यान से देखना। सेकंड इक्वेशन में आप लिखोगे angle B is less than angle A plus angle C. इस बार थोड़ा चेंज होगा, दोनों में राइट हैंड साइड पर एंगल बी प्लस किया तो यहां पर भी एंगल बी प्लस किया, adding angle B on both sides, angle B plus angle B 2 times angle B, angle B is less than angle B is less than 90। Similarly तीसरे वाला पार्ट आप खुद कर लोगे, और वो ट्रायंगल जिसके तीनों एंगल्स 90 से कम होते हैं उस ट्रायंगल को एक्यूट एंगल ट्रायंगल कहते हैं। आई होप कि इन 12 क्वेश्चंस में मेरी बातें सुनते सुनते आप लोगों को आधे घंटे के अंदर ट्रायंगल्स की एंगल सम प्रॉपर्टी में मदद मिली होगी। फिलहाल के लिए और Sameer sir is saying you good bye, God bless all, जय माता दी।